चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाईया हो, या हो कोई भी घर का अन्ने समार और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी अभी डाउनलूड करिए बिग ब्लिस एप, बिग ब्लिस एप पहुँचाएगा सारा समार 10 मिनिट में बिग ब्लिस एप एप खुशियों की अपनी दुकाएगा रामबान की तरह है और नुकसान के जो चंसे से उसको रिड्यूस किया जा सकता है, इस पर हम वापिस चप्चा करेंगे पहले विरेन जी, आपके पास आ रहा हूँ, क्योंकि एक एक कमेंट सभी एक्सपर्ट से चाहता हूँ कि ये जो मसालों के अंदर इस समा पर हम तड़के की बात कर रहे हैं और मसालादार उसको मुनापए को बनाने की हम बात कर रहे हैं, उसमें आपकी पहली प्रतिकरिया, और दूसरा, जो हैजिन टूल, हम लेंकर के चल रहे हैं, और वो एक हतियार के तोड़ के उपर इसी को हम normally hedging केते हैं, बट जब market inverted हो, यानि अगले futures जब discount में चल रहे हो, जो कि last year हमने काफी चीजों में देखा, oil shifts में देखा, और edible oil में भी देखा, तो जिसको reverse hedging बहते हैं, तो in that scenario आप futures में long रहो और physical hedging बेचो, delivery लेके futures की, reverse arbitrage की जिसको बुलते हैं, तो मैं ऐसा मनता हूँ कि इसमें point A और point B दोनों को ज्यान में रखना चाहिए, यानि cash and carry arbitrage as well as reverse arbitrage, क्योंकि hedging, दोनों ही hedging है, एक मैं आप entry Delhi to Mathura दोते हैं, और दूसरे मैं Mathura to Delhi करते हैं, दूसरी बात के लास्ट दो साल से हम जो supply chain में जो disturbance देख रहा हैं, कहीं न कहीं logistics का, तो यह साल यह था particular Ukraine event जो आया है, वो मसालों का जो trade flow उसको डिस्टब कर सकता है, क्योंकि sea of azar जिसको बोलेंगे, और दूसरा Mediterranean बोलेंगे, तर्की इंग्रीस को इन्वल करता है, दूसरा sea of azar जो है, वो उकरें मिश्या को इन्वल करता है, वह commercial shipping में काफी issues already शुरू हो गए है, काफी post measure और default भी शाहिद होंगे, फ्रेंट प्रिम्यम से पर जाएंगे, तो यह देखते हुए और जैसे अश्विन भाई ने कहा, कि इंडिया ही अभी फिलाल as of now जीरा, दनिया में तो इंडिया ही dependable supplier है, तनिया में जो युक्रेनिया, रशिया, बल्गिरिया, रोमानिया, उनका जो supply अता है, चाहे उनका तनिया टेस्ट में हमारे जैसा बढ़िया ना भी हो, बट वो mixing में चल जाता है, तो फिलाल तो यह सो समना रुका हुआ है, और दूसरी बात यह, pent-up demand में काफी देख रहा हूँ, क्योंकि दो साल कोरोना के हिसाब से जो disruption था, तो अब होरे का सेक्टर, hotel, restaurant, catering, जिसको बुलते है, उनमें worldwide unlockdown की जो pent-up demand आई है, और huge liquidity, क्योंकि दो साल लोगों ने movie नहीं देखा, बाहर में नहीं गये, यह सारा जो पेशा इकटा हुआ है, वो discussionary spending में काफी जाएगा, तो demand side की कोई वरी नहीं है, जो वरी है, वो supply side की है, और supply side में सिर्फ इतनी वरी है कि time पे माल मिले, यह चीज़ को address करना, तो वेपावना बहुत खुली पड़ी हुई, future market का जो platform है, वो कई न कई कारगर साबित होता है, विरेंजी, जैसा कि अभी आप दो tools बता रहे थे, एक तो hedging का tool आपका exchange की उपर available है, और दूसरा physical market का आपके hedging tool आप बता रहे थे, तो अब जिस तरीके की समस्या, यहाँ पर, मतलब अश prices up and down हो जाते हैं future market के अंदर या आपका physical market के बीच के अंदर में, वो जो up and down है, वो कहीं न कहीं बायर और seller को बाजार से quit कर देता है, यानि कि या तो बायर भाग जाएगा, उसको अगर parity पे माल नहीं दिख रहा होगा, या seller भाग जाएगा, तो ऐसी situation के बीच के अंदर म किस तरीके से safe guard हुआ जा सकता है, और इस platform को, वाइदा बाजार के platform को किस तरीके से utilize किया जा सकता है, इसमें approach to commodity specific होना चाहिए, और market specific भी होना चाहिए, जैसे suppose, मिर्ची बीच में जो अपनी बात हुई थी, तो मिर्ची के और मदम के बाव अभी एक है, बट अगोचिनेटली हमारे पास मिर्ची का hedging टूल नहीं है, दूसरा जो बैक आउट की बात हुई, के contract defaults या हम जिसको contract sanctity बोलते है, तो उसमें particular country ऐसे है और particularly commodity ऐसी है, जैसे cotton है, या तो पामोईल है, या स्वाबीन है, उस इसमें back out is routine event के, और normally दोनों साइड ये पेक आउट कर देते हैं, शार्क बेस में market जाये तो, फिर arbitration इसका हल होता है, इसमें ये ज्यादा तर छोटी और essential kind की चीज है, के वही ज़रूर पढ़ती है, तो इसमें इतना मैंने washout नहीं देखा, जितना bulk commodity में देखा है, जितन और जहां तक futures platform का सवाल है, तो अभी जो oilseeds और essential commodity जो अभी available नहीं है, तो जितनी भी liquidity है, वो concentrated है, spices spec में, तो ये fortunately, spices को इसका फाइदा मिल गया है, जो hot money influx, जिसको बोलेंगे के hot money है, उनके बास तीन ही option ही available है, तो liquidity अच्छी है, तो hedging, जिनका काम, जिनका exports का especially काम है, या imports का काम है, तो उनको लिए तो ये अभी फिलान काफी अच्छा मुका है, और मैं ऐसा भी देख रहा हूं कि the volatility GC साब से है, तो जो जगदित भाई ने कहा था, ये expected loss और capacity to bear, वो दोनों लाइन ध्यान में रखते हुए, अभी मैं स चले गए नहीं, बिल्कुल, बिल्कुल निश्यतोर के उपर, सवाल यहां पर hedging tool को लेकर के और मसालों का जो इस समय पर बाजार है, उसमें तड़का लगाने की है, एक एक कमेंट, एक एक हम मसाले की उपर अगर हम बात करते हैं, चाहे आपका physical market हो या फिर future market की वीच में trade होने वाले जो मसाले हैं, उनमें तीन मसाले लगतार यहां पर चर्चा क्या विशय बने रहे हैं, जीरा है, हल्दी है और धनिया है, एक एक कमेंट यहां पर मैं इसकी उपर भी लेना चाहूंगा, विरेन जी आपको क्या लगता है, इन तीनों सब्जेक्ट्स में से, इन जीरा अपने शबाब पे है, जीरा रिकोर्ड तोड़ रहा है यहां पे, डे बाई डे रिकोर्ड तोड़ रहा है, एक अच्छी खासी तेजी हमने जीरे के अंदर आते हुए देखी है, और इसके पीछे पीछे धनिया और हल्दी भी चल चुके हैं, और एक बैस्ट नए कूदे हैं मसाला इंडस्ट्री के बीच के अंदर में, चाहे और्गैनिक क्या करके वो मसालों को बेच रहे हैं, या फिर अपनी मसाले की एक छोटी सी इंडस्ट्री कह लीजिए, ध्योग कह लीजिए, उनको उन्होंने स्टार्ट किया है, और ऐसे हजारों ऐसी इंड बार के अंदर में पूर्दी है, तो क्या हम ये माने कि ये जो तेजी आई है, ये इंटरनेशनल डिमांड रहो करके डिमांड जनरेट हुई, उसकी वज़ा से ये तेजी देखने को मिली है, विरेन जी, जीरा हमारे या दो है, एक NCDX क्वालिटी जीरा, और दुसरा ये औ जीरा, तो मैं दोनों को अलग-अलग देखता हूँ, मेरी बेलंशेट तिन तरह भी होगी, और अच्छा, और गेनिक की भी होगी, NCDX जिसको जीरा मानता है, उसकी भी होगी, यानि कॉंट्राक्ट स्पेसिविक्शन के हिसाब से, और और गेनिक की भी होगी, और दुसरा, कि अगदी का सवाल है, तो वो अपने all-time high 17,000 से अभी भी काफी नीची है, पिर भी वो मेरे buy list में नहीं है, या preferred नहीं है, जो भी आप मानो, preferred bet मेरा technical या fundamental सभी इसाब से जीरा, मैं, मैं, इवन इफ ये price में उचा है, फिर भी मेरा bet जीरा पे मेरी पसंद ज्यादा रहेग एक तो मैंने जो identify किया, कि regular जीरा, IPM जीरा, organic जीरा, दुसरा थुड़ा crop damage story, storing पी काफी कम रही, और दुसरा ये है, जो सबसे बड़ी बात, जो मेरा core logic है, वो ये है, कि destination market और origin market, destination market में inventory थोड़ी low है, जीरा में, जो अनलोकडाउन प्रोसेस पुरे वर्डवाइड चलू हो चुकी है, होटल खुल रही है, लोग बाहर में कलना शुरू हो गया, mask mandate खतम हो गया, ये COVID SOP सब खतम हो रही है, तो ये देखते हुए, इसमें थोड़ा ज्यादा है, और दुसरा, जो मैं चार्ट की हिसहाब से ज्य पर जाता है, और दनिया, दनिया को लेकर के क्या आपका रुख है, दनिया में ये Ukraine factor, Russia factor काफी अहम रोल रखता है, बट इसमें रिलेटिवली थोड़ा पुरणा स्टॉप का, जिसको माल बोजा कहे है, या इसमें इतना है कैसा है, वो मैं clear महीं हूँ, बट यहाँ, जिरे में clear हूँ के करीमन 25 का, 25 दिसका केरी परोड बानके मैं चल रहा हूँ, तो या पर कितना है, वो मेरे बास authentic number अभी नहीं है, तो मैं जिरा पर जारा हुबस कर रहा हूँ